नमस्कार, कैसे हैं आप? सब सही होंगे। मैं आज आपको ऐसी सब्ज़ी बनाना सिखा रही हूँ जिसकी पत्तों को आप वेस्ट कर देते हैं। ये खाने में बहुत ही स्वाद है और बनी बहुत चटपटी है। आपको सब कलर देख के लग रहा होगा सब्ज़ी कितनी अच्छी बन के बनी है। बहुत ही चटपटी। आइए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। एक कढ़ाई ली, हमें लोहे की कढ़ाई में सब्ज़ी को बना रहे हैं। इसमें मैंने डाल दिया चार चम्मच तेल, आधा चम्मच डाल दिया जीरा, आठ दस का लिया हमने लहसुन की बारीक बारीक काट दी, उसको डाल दिया। इससे इसका स्वाद बहुत बढ़िया होता है। दो तीन डाल दिए हरी मिर्च बारीक काट के और डाल दिया एक बड़ा प्याज चॉप करके, ना बहुत मोटा ना बहुत पतला। अब इसको हम हल्का सा इसको भून लेंगे। ये मैं जो सब्ज़ी है लोहे की कढ़ाई में बना रही हूँ। हरी पत्तेदार सब्ज़ियाँ लोहे की कढ़ाई में बनाई है तो बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। ये देखिए मैंने एक आलू रखा है और एक मूली काट के रखी है और ये है हमारे मूली के पत्ते। हम सबसे पहले इसमें डाल देंगे एक आलू और जो एक मूली हमने बारीक बारीक काट के डाली थी उसको डाल देंगे और ऊपर से डाल दिया हमने खूब सारा धनिया के, ये सॉरी, मूली के पत्ते। हरा हरा देख के लगता है कि इसे धनिया होगा, मगर धनिया नहीं, यह है मूली के पत्ते। ये सब्ज़ी बहुत ही खाने में टेस्टी होती है, इस प्रकार से बनेगी और बहुत ही शानदार बन के होगी तैयार। देखिए इसको अलटते पलटते हुए थोड़ा सा इसको हम पत्तों को चला लेंगे ताकि हमारे सब प्याज, लहसुन, मिर्चा, आलू, प्याज सब अच्छे से आपस में मिल जाए। ये देखिए कि पत्ते पहले बहुत सारे दिखाई देते हैं, मगर जैसे जैसे इसको पकाते जाएँगे तो पत्तों की क्वान्टिटी कम हो जाती है। इसमें डाल दिया हमने थोड़ा सा हल्दी, आधा चम्मच धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार डाल दिया इसमें हमने नमक। हम इसमें ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं करा है और इसमें करना भी नहीं चाहिए। खाली इसमें नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया डालिए, इसी से सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बन के होती है तैयार। ये देखिए इसको हमने ढक के रख दिया था। अब इसको हम सीधे खोलेंगे। ये देखिए इस प्रकार से बन के सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। इसके सारे हमारा पानी सूख जाता है और हमारे आलू और मूली भी अच्छे से गल के हो गए हैं तैयार। इसको अलटते पलटते थोड़ा सा हम भून लेते हैं क्योंकि इसमें जो पानी होता है सारा उड़ जाता है। ये देखिए कितनी खिली खिली सी सब्ज़ी हमारी बन के हुई है तैयार। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है सब्ज़ी देखने में। आइए इसको कोई मेहमान आए तो उसको दाल चावल के साथ सर्व कर सकते हैं, पराठों के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ भी हम इसको खा सकते हैं। ये देखिए इतनी सारी हमारी सब्ज़ी बन के हो गई है तैयार, गरम गरम। आइए इसको हम दाल चावल या रोटी के साथ।